नमस्कार दोस्तों, मैं हूं EyeMantra Hospital से डॉक्टर श्वेता जैन। हम हमेशा आपको आंखों की समस्याओं के बारे में जागरूक करने की कोशिश करते रहते हैं जिनका आपको लाइफ के किसी फेस में सामना करना पड़ सकता है। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आईसीएल सर्जरी से कैसे आप चश्मे से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आईसीएल सर्जरी क्या है और कैसे होती है, आईसीएल सर्जरी किन सिचुएशंस में की जाती है, आईसीएल सर्जरी के बाद क्या होता है, फेकिक लेंस के एडवांटेज क्या हैं और ये कितने टाइप्स के हैं। पहले हम जानेंगे कि आईसीएल सर्जरी क्या है और ये किन सिचुएशन में की जाती है। आईसीएल सर्जरी यानी इम्प्लांटेबल कॉलमर या कॉन्टैक्ट लेंस। आईसीएल एक टेक्नोलॉजी है जो चश्मा हटाने के लिए यूज़ की जाती है। ये सर्जरी उन लोगों में एडवाइस की जाती है जिनका नंबर हाई होने से या उनकी कॉर्निया की यानी काली पुतली की मोटाई कम होने के कारण, कॉर्निया में वीकनेस से या ड्राई होने के कारण लासिक सर्जरी या कंटूरा विजन के लिए आंख फिट नहीं होती। ये हाईली सक्सेसफुल और सेफ सर्जरी है। अब सवाल आता है कि कब पेशेंट को आईसीएल सर्जरी एडवाइस की जाती है। आईसीएल सर्जरी हम तब करते हैं जब चश्मे का नंबर ज़्यादा होता है, माइनस एट से माइनस ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव तक। अगर हमारी काली पुतली का आकार ठीक ना हो या उसमें कोई बीमारी हो या वो काफ़ी पतली हो तो हम लासिक नहीं कर सकते। इन सिचुएशन में आईसीएल सर्जरी ही बेस्ट है। आईसीएल में जैसे कि मैंने बताया माइनस वन से माइनस ट्वेंटी फाइव तक के नंबर हम आसानी से हटा सकते हैं। I C L surgery H D vision quality देती है। ये हमें यूवी लाइट से भी प्रोटेक्ट करती है। क्योंकि इस सर्जरी में हम लेंस डाल रहे हैं, आंख से कुछ निकाल नहीं रहे हैं, जबकि लासिक में हम कॉर्निया को पतला करते हैं ताकि शेप चेंज हो सके। इसलिए आईसीएल सर्जरी एक बिल्कुल रिवर्सिबल प्रोसीजर है जिसे किसी भी टाइम रिवर्स किया जा सकता है। अब देखते हैं कि ये सर्जरी कैसे की जाती है, इसमें क्या क्या मेन स्टेप्स होते हैं। तो ये जो पेशेंट आज हम ऑपरेट कर रहे हैं इनका पावर कुछ इस तरह है। इनकी राइट I में minus seventeen point two five के साथ माइनस टू का सिलेंडर है। सो इस आईज में हम इनको टोरिक आईसीएल डालेंगे। दूसरी आई में minus seventeen point two five का पावर है जिसके लिए स्फेरिकल पावर सजेस्ट किया गया है। सर्जरी की शुरुआत करते हैं। आईसीएल को पैकेज बॉटल से बाहर निकालकर लोड किया जाता है। आईसीएल बहुत ही पतली होती है, अप्रॉक्सीमेटली सिक्स माइक्रोन्स की, तो इसे बहुत ही ध्यान से कार्टिलेज में लोड करना होता है। लोड करके इसको थोड़ा सा पुश करके देखते हैं कि आईसीएल ठीक से मूव कर रहा है या नहीं। तो सर्जरी के दौरान एक छोटा सा इंसिशन बनाया जाता है जो सेल्फ सीलिंग होता है और उसके थ्रू विस्कोइलास्टिक मटेरियल को इंजेक्ट करा जाता है। यह मटेरियल कॉर्निया को प्रोटेक्ट करता है। अब जो आईसीएल को हमने लोड किया था उसको आँख के अंदर धीरे धीरे जेंटली और स्लोली इंजेक्ट किया जाता है, इंश्योर करते हुए कि आईसीएल करेक्ट ओरिएंटेशन यानी सीधा खुल रहा हो।
जब इंश्योर हो जाता है कि ये सीधा खुल रहा है तब आईसीएल को पूरी तरह से आंख में इंजेक्ट किया जाता है। एक बार आईसीएल आंख के अंदर जब चला जाता है तो उसके जो एजेस होते हैं उनको जेंटली आयरिस के पीछे टक किया जाता है। चारों एजेस को आयरिस के पीछे टक किया जाता है। ये टक होने के बाद जो विस्को इलास्टिक था उसको वॉश किया जाता है स्टेराइल बीएसएस सॉल्यूशन से। तो लेफ्ट आई का प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है। तो अब चलते हैं राइट I पे, बट इसमें क्योंकि टोरिक लेंस है तो हमने पहले लेंस की मार्किंग करी है जिस एक्सिस पे लेंस को डालना है। टोरिक आईसीएल में भी इसी तरह की मार्किंग होती है जो हमें इन मार्किंग के साथ अलाइन करनी होती है। अब हम लेंस को इंसर्ट करेंगे सिमिलरली ओरिएंटेशन का पूरा ध्यान देते हुए कि वो सीधा ही आंख के अंदर एंटर कर रहा है। लास्ट में आईसीएल को कॉर्नियल मार्किंग्स के साथ अलाइन कर दिया जाता है। तो अब बात करते हैं आईसीएल सर्जरी के बाद क्या होता है। ये लेंस आइरिस और आंख के नेचुरल लेंस के बीच में जाके फिट हो जाता है और एक बार ये लेंस फिट हो गया तो ये लेंस ना तो मूव करता है, ना आपको फील होता है, ना आपको चुभता है। आप अपना सारा काम रूटीन की तरह कर सकते हैं, चाहे रीडिंग हो, बाहर का काम हो, स्पोर्ट्स पर्सन हो या धूल मिट्टी का काम हो या किसी भी तरह का काम हो, आप सारी चीज़ें कर सकते हैं और नेक्स्ट डे से ही आप अपने नॉर्मल रूटीन में आ सकते हैं। लास्टली बात करते हैं कि फेकिक लेंस की एडवांटेज क्या है, ये कितने टाइप्स के होते हैं। इनकी सबसे बड़ी एडवांटेज है कि ये हाई नंबर माइनस वन से माइनस ट्वेंटी फाइव तक आपको चश्मे से छुटकारा दिला सकते हैं। सिलेंड्रिकल पावर में भी माइनस सिक्स टू सेवन तक भी ये छुटकारा दिला सकते हैं। इन लेंस के दो मॉडल आते हैं, या तो प्लेन लेंस या टोरिक लेंस, जैसा कि हमने ऊपर बताया ही था। ये लेंस अलग अलग बजट के होते हैं। दुनिया में सबसे famous Star Vision I C L lens F D A approved है और पूरी दुनिया में इसे यूज़ किया जाता है। इसकी कीमत दोनों आंखों की लगभग एक लाख से लेकर डेढ़ लाख तक जाती है। पर अगर आपका बजट इतना नहीं है तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। ये लेंस काफ़ी इंडियन कंपनीज भी बनाती हैं जिनके रिजल्ट्स भी इक्वली अच्छे देखे गए हैं। इनकी कॉस्ट कुछ सेवेंटी थाउजेंड से वन लाख तक जाती है। इस सर्जरी में कोई दर्द नहीं होता, कोई टाके नहीं आते। अगले दिन से आप अपने अधिकतर काम कर सकते हैं। एक आई को करने में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लगते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से ज़रूरी जानकारी मिली होगी। अगर आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं तो हमें नीचे दिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। आईसीएल के बारे में और जानने के लिए अपना अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए हमें nine seven double one double one five one nine one पर कॉल कर सकते हैं। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। आंखों के बारे में ज़्यादा जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।